हेलो बच्चों, welcome to Diksha classes. मैं आपके साथ आपकी टीचर दीक्षा। आज हम करेंगे class seventh science chapter first. Last video में हम रीडिंग कर चुके हैं चैप्टर फर्स्ट की। जिन बच्चों ने लास्ट वीडियो नहीं देखी वो पहले लास्ट वीडियो देखेंगे ताकि अभी जब हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे वो आपके लिए इजी हो जाए। तो चलिए अब हम करते हैं क्वेश्चन आंसर्स। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर किया कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए नेक्स्ट चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स एंड रीडिंग को देखने के लिए। ओके, तो चलिए चैप्टर फर्स्ट, नाम रहेगा आपका पादपों में पोषण। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन है बच्चे, जीवों को खाद्य की आवश्यकता क्यों होती है? क्लास सिक्स में हम पढ़ चुके हैं पादप क्या होते हैं, सभी जीव जंतु इन पर डिपेंड करते हैं। ठीक है, अब पूछा गया है कि जीवों को खाद्य की आवश्यकता क्यों होती है। जीवों को हमने अभी तक चैप्टर में क्या देखा है बच्चे कि जो सभी सजीव होते हैं उनको भोजन की आवश्यकता होती है, एनर्जी की आवश्यकता होती है, किसी न किसी रूप में क्या करते हैं, भोजन जरूर से ग्रहण करते हैं। ठीक है, कोई कीट है तो वो दूसरे कीट को खाएगा, मांसाहारी है वो मांस को खाएंगे। लेकिन हमने लेसन में क्या सीखा कि जो सभी जीव जिस भी खाद्य पर निर्भर करते हैं तो वो प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से खाना हमें मिलता कहाँ से है बच्चे, पेड़ पौधों से। ठीक है, आगे आएंगे इस बारे में आपके क्वेश्चंस, तो इसीलिए जिस बच्चे ने भी चैप्टर की रीडिंग नहीं की है वो चैप्टर की रीडिंग वाली वीडियो जरूर देख लो। ठीक है, अपनी आंसर है बच्चे अब अपनी वृद्धि एवं विकास तथा शरीर के रख रखाव के लिए सभी जीवों को भोजन की आवश्यकता होती है। ठीक है, भोजन से हमारे शरीर को ऊर्जा मिलती है। भोजन से जीवों के शरीर को एनर्जी, ऊर्जा मिलती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू, परजीवी और मृतजीवी के बीच में अंतर स्पष्ट करना है। ठीक है, यहाँ हम लिख लेंगे परजीवी और यहाँ हम लिख लेंगे मृतजीवी। ठीक है, लेसन में बहुत बार ये दोनों नाम आए हैं, परजीवी और मृतजीवी। परजीवी के बारे में लिखेंगे फर्स्ट पॉइंट, ये जीव अपना पोषण किसी दूसरे परपोषी जीवों से प्राप्त करते हैं। हमने लेसन में देखा है ना कि परजीवी कौन होते हैं, वो जीव जो अपना भोजन किसी और पर निर्भर होकर के प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो वो क्या हो जाएंगे, परजीवी। मृतजीवी कौन से होते हैं, जो अपना भोजन मृत कोशिकाओं से प्राप्त करते हैं। ठीक है, तो मृत जीवी में हम लिखेंगे ये जीव अपना पोषण, ये जीव अपना पोषण मृत एवं विघटित जैविक पदार्थों से प्राप्त करते हैं। हमने मृत जीवी को देखने के लिए जिसका आंसर मतलब एग्जाम्पल हम क्या ले सकते हैं, कवक। तो वो हमने किस एक्टिविटी से किया था, ब्रेड की एक्टिविटी से। ठीक है, कंप्लीट एक्टिविटी कल की वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर रखी है मैंने, तो आपको देख सकते हैं। तो हम इधर उदाहरण लिखेंगे परजीवी में, ये क्या हो जाएगी आपकी अमरबेल। सब बच्चों ने अमरबेल देखी होगी, अगर नहीं देखी है तो आपकी बुक में कंप्लीट फोटो उसकी दिखाई गई है। और यहाँ हम उदाहरण लिखेंगे कवक। ठीक है बच्चे, अमरबेल क्या करती है, किसी पतली सी उसकी जो संरचना पाई जाती है वो क्या करती है, किसी पौधे के ऊपर ऐसे लिपट जाती है, खुद से वो खाना नहीं बना सकती। वो क्या करती है, जिस पौधे के ऊपर लिपटी होती है वो उसके ऊपर निर्भर करती है खाने के लिए। अब है बच्चे क्वेश्चन नंबर थर्ड। जिस भी बच्चे को कोई क्वेरी है, कोई चीज जो समझ नहीं आती है, ठीक है, तो वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट किया करो, जिससे मुझे भी पता चले कि कहाँ कमी रह गई है। ठीक है, तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट डालेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड, आप पत्ती में स्टार्च की उपस्थिति का परीक्षण कैसे करेंगे? आप पत्ती में स्टार्च, स्टार्च को क्या बोलते हैं, मंड की उपस्थिति, उपस्थिति मतलब कि वो उसमें प्रेजेंट है या नहीं, उसका कैसे पता लगाएंगे, उपस्थिति का परीक्षण कैसे करेंगे। ठीक है, ये हम कल की एक्टिविटी लेसन रीडिंग में हम इसकी एक्टिविटी देख चुके हैं। अब हम देखेंगे आंसर। क्या करेंगे बच्चे, पत्ती पर कुछ बूंदें, पत्ती पर कुछ बूंदें आयोडीन विलयन, आयोडीन विलयन की डालेंगे। ठीक है, अगर पत्ती का रंग, पत्ती का रंग कैसा हो जाए, काला या नीला हो जाता है, तो ये तो यह परिवर्तन पत्ती में स्टार्च की उपस्थिति को दिखाता है। ठीक है, पत्ती में ये जानने के लिए कि उसमें स्टार्च मंड है या नहीं, हम क्या करेंगे कि पत्ती के ऊपर दो चार बूंदें आयोडीन विलयन की डालेंगे। ठीक है, फिर उससे क्या होगा, अगर उस पत्ती कैसी होती है, हरे रंग की, अगर वो पत्ती बदल के नीली या काली हो जाती है तो क्या दिखाता है बच्चे कि जो पत्ती है उसमें किसकी उपस्थिति है, स्टार्च की। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर, हरे पादपों में हरे पादपों में खाद्य संश्लेषण खाद्य संश्लेषण प्रक्रम को बताइए, प्रक्रम को, ठीक है, खाद्य संश्लेषण मतलब कि प्रकाश संश्लेषण। आंसर हो जाएगा बच्चे, पादपों की पत्तियों में क्या पाया जाता है, क्लोरोफिल। पादपों की पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य की सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में वायु से कार्बन डाइऑक्साइड लेकर तथा भूमि से जल लेकर भोजन बनाना। ठीक है, यही क्या है आपका खाद्य संश्लेषण का प्रकरण। ये हो जाता है। देखो पौधों में क्या पाया जाता है, पौधों की पत्तियों में क्लोरोफिल। क्लोरोफिल फिर क्या करेगा, सूर्य के प्रकाश की रोशनी जब उस पर आती है, दिन में करते हैं वो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया को, तो क्या करेंगे फिर जल लेंगे भूमि से और सूर्य की रोशनी मिलेगी उनको, तो फिर क्या करेंगे वो कार्बन डाइऑक्साइड हमें उनसे वायु से वो ले लेंगे और फिर ऑक्सीजन का निष्कासित कर देंगे। ठीक है, जब भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है तो कार्बन डाइऑक्साइड को लिया जाता है और ऑक्सीजन को निष्कासित किया जाता है। तो ये हो जाएगा इनका खाद्य संश्लेषण का प्रकरण। अब है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ठीक है ना, प्रकाश संश्लेषण आप क्लास सिक्स से पढ़ते आ रहे हो, तो अब इसमें शायद कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, हमें किसी प्रवाह चित्र की सहायता से दर्शाइए, बताइए कि पादप जो है वो भोजन का मूल स्रोत है। ठीक है, अभी मैंने आपको बताया कि हम डायरेक्टली या इनडायरेक्टली किस पे डिपेंड करते हैं बच्चे, पेड़ पौधों पे। ठीक है, सभी जीवों को खाना कहाँ से मिलता है, पेड़ पौधों से। वही ये क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे। इसमें हम क्या लिखेंगे कि सभी जीव सभी जीव अपने भोजन के लिए प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से पादपों पर निर्भर करते हैं। ठीक है, ठीक है, तो इसका जो इन्होंने चित्र पूछा है या फिर आप उसको उदाहरण बोल सकते हो, उसमें हम क्या लिखेंगे बच्चे, जैसे कोई पेड़ पौधे हैं, जैसे कि पादप में आप मान लीजिए घास, ठीक है, उसको कौन खाएगा बच्चे? कीट। आगे कीट को कौन खाएगा? मेंढक। मेंढक को कौन खाएगा? सांप। और सांप को कौन खा जाएगा? बाज। ठीक है, यहाँ देखो सबसे पहले घास खाया गया कीट के द्वारा, कीट को किसने खा लिया? मेंढक ने। मेंढक को किसने खा लिया? सांप ने। सांप को किसने खा लिया? बाज ने। तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमें क्या पता चला कि जो मूलभूत स्रोत भोजन का है वो कौन है? पेड़ पौधे, घास फूस। ठीक है, दूसरा एग्जाम्पल भी आप यहाँ लिख सकते हो। दूसरे एग्जाम्पल में आप लिखेंगे कि पादप या फिर पेड़ पौधे, आप कुछ भी लिख सकते हैं। वो किसने खाया? हिरण ने। और हिरण को बच्चे किसने खाया? शेर। सबका जो भोजन है उसमें विविधताएं पाई जाती हैं। ठीक है, कोई मांसाहारी है, कोई शाकाहारी है, कोई दोनों चीजें खा लेता है। तो यहाँ देखो, ये वैसे तो क्या है, मांसाहारी, खाया तो इसने मांस, लेकिन हमसे पूछा क्या गया है? मूल स्रोत। तो हिरण ने क्या खाया है? घास फूस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये है आपके रिक्त स्थान। फर्स्ट है बच्चे, क्योंकि हरे पादप अपना खाद्य स्वयं बनाते हैं, क्योंकि हरे पादप, और एक सिर्फ पेड़ पौधे ही हैं जो खाना अपना स्वयं बनाते हैं। ठीक है, सभी जीव जंतु, हालांकि मनुष्य भी क्या है, दूसरे जीव जंतुओं पर निर्भर करता है अपना भोजन बनाने के लिए। क्योंकि हरे पादप अपना खाद्य अपना खाद्य स्वयं बनाते हैं, इसलिए उन्हें डैश कहा जाता है, इसलिए उन्हें डैश कहा जाता है। जो स्वयं अपना खाना बनाते हैं बच्चे, उनको क्या बोला जाता है? स्वपोषी। ठीक है, सेकंड पार्ट है पादपों द्वारा संश्लेषित खाद्य का भंडारण। पादपों द्वारा संश्लेषित खाद्य का भंडारण डैश के रूप में किया जाता है, डैश के किया जाता है। तो किसके रूप में किया जाता है बच्चे? मंड। ठीक है, इसको आप क्या बोल सकते हो? स्टार्च। मंड या स्टार्च के रूप में जो पत्तियां खाना बनाती हैं वो फिर क्या होता है, कुछ टाइम के लिए वो अपने पास ही रखती हैं, ठीक है, भंडारण करके रखती हैं। थर्ड पार्ट है सिक्स क्वेश्चन, थर्ड पार्ट, प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम, प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में जिस वर्णक, वर्णक क्या होता है? रंग, ठीक है, जिस वर्णक द्वारा सौर ऊर्जा को संग्रहित की जाती है उसे डैश कहा जाता है। अभी हमने लास्ट देखा कि पत्तियों में बच्चे क्या होता है? क्लोरोफिल। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? क्लोरोफिल। ठीक है, next question number six part four. Fourth part बच्चे, प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल, प्रकाश संश्लेषण में पादप वायुमंडल से डैश डैश लेते हैं तथा डैश का उत्पादन करते हैं। ये हम प्रकाश संश्लेषण के प्रक्रम में बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं बच्चे पादप, क्या प्रकाश संश्लेषण के समय क्या करते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं, ठीक है, और किसका उत्पादन करते हैं? ऑक्सीजन।
क्वेश्चन नंबर सेवन, कुछ आपको स्टेटमेंट्स गिवन है, निम्न कथनों में से संबंध पारिभाषिक शब्द बताइए। ठीक है, वो स्टेटमेंट किसी एक वन वर्ड के लिए लिखी गई है तो आपको उसका जवाब देना है। तो सेवंथ का फर्स्ट पार्ट, पीत दुर्बल तने वाला परजीवी पादप, पीत दुर्बल तने वाला परजीवी पादप, ये हम अभी हमने पीछे एग्जाम्पल मैंने इसका यूज किया था, तो वो कौन है बच्चे? अमरबेल। ठीक है, इसका जो तना होता है वो बहुत ही दुर्बल होता है, ये किसी दूसरे पर अपने भोजन के लिए निर्भर करता है। सेकंड पार्ट है बच्चे, एक पादप जिसमें स्वपोषण एवं विषम पोषण, एक पादप जिसमें स्वपोषण एवं विषम पोषण दोनों ही प्रणाली पाई जाती हो। ऐसे पादप के बारे में आपको बताना है जो क्या करता हो, स्वपोषण मतलब कि जिसकी पत्तियां हरी हों और वो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया से खुद का भोजन बना भी सकता हो, और विषम पोषण जो दूसरे जीवों को भी खा लेता हो, तो वो कौन है बच्चे? घटपर्णी पौधा। ठीक है, घटपर्णी पौधा जो होता है इसके पास ग्रीन लीव्स भी होती हैं जिनमें क्लोरोफिल होता है, फिर वो प्रकाश संश्लेषण करते हैं और ये अपना भोजन स्वयं बना सकता है। लेकिन इस पौधे में से एक इस तरीके की महक आती है कि जो कीट होते हैं वो इसकी तरफ चले जाते हैं, और जो एक घटपर्णी, घटपर्णी क्यों बोला जाता है इसको, क्योंकि जो इसकी शेप है वो घड़े के जैसी है। ठीक है, और वो कीट उस घड़े में फंस जाते हैं और ये उनको भी अपने भोजन की तरह इस्तेमाल कर लेता है। ठीक है, थर्ड पार्ट है बच्चे, वे रंध्र, रंध्र मतलब कि छेद, जिनके द्वारा जिनके द्वारा पत्तियां गैसों का आदान प्रदान होता है, गैसों का आदान प्रदान करती हैं। ठीक है, क्या पूछा गया है? उन रंध्र, वो जो रंध्र जिनके द्वारा पत्तियां गैसों का आदान प्रदान करती है तो उनको क्या बोलेंगे? रंध्र ही बोलेंगे। ठीक है, पत्तियों के अंदर छोटे छोटे छेद पाए जाते हैं जिससे वो क्या करती हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को अंदर लेती हैं, ऑक्सीजन को बाहर छोड़ती हैं। तो गैसों का आदान प्रदान कौन करता है? रंध्र। और इंग्लिश में आप इसको क्या बोल सकते हो? स्टोमेटा। ठीक है बच्चे, क्वेश्चन नंबर एट, ये है आपका असत्य और सत्य। ठीक है, इसमें फर्स्ट पार्ट है, आपको क्वेश्चन दिया गया है, उसके नीचे चार ऑप्शंस दिए गए हैं, तो आपको उसके लिए राइट वन को टिक करना है। सत्य असत्य नहीं, इसको आप बोल सकते हो राइट, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन है नाइन्थ है सत्य असत्य में आपका। अमरबेल उदाहरण है, क्या पार्ट है बच्चे इसका? अमरबेल उदाहरण है। ऑप्शंस गिवन है आपको। फर्स्ट है स्वपोषी, सेकंड है मृतजीवी, थर्ड है परजीवी और फोर्थ है परपोषी। I think ये तो सबको, सब बच्चों को आता होगा। अमरबेल के बारे में हम बहुत बार क्वेश्चंस में भी बहुत रिपीट हो चुका है और लेसन लेसन की रीडिंग में भी बहुत बार, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? परजीवी, ठीक है। अब हम करेंगे इसका सेकेंड पार्ट। कहीं कोई बात आपको समझ में नहीं आ रही है तो उसका फर्स्ट रीजन में भी हो सकता है कि आपने लेसन की रीडिंग वाली जो वीडियो है उसको नहीं देखा होगा ध्यान से। अगर वो आपने देखा है फिर भी आपके मन में कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर पूछो, ठीक है। ख पार्ट है बच्चे, क्वेश्चन नंबर एट, ख पार्ट। कीटों को पकड़कर कीटों को पकड़कर अपना भोजन बनाने वाले पादप का नाम। ये आप विदाउट ऑप्शंस भी कर कर सकते हैं क्योंकि हम इसको कर चुके हैं अभी अभी लास्ट क्वेश्चन में, ठीक है। ऑप्शंस दे रखे हैं बच्चे आपको, अमरबेल, सेकंड ऑप्शन है गुड़हल, थर्ड ऑप्शन है घटपर्णी पौधा और फोर्थ ऑप्शन है गुलाब। उम्मीद है कि सब बच्चों ने इसका घटपर्णी पौधा ही जवाब दिया होगा क्योंकि दो तीन बार रिपीट हो चुका है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन, ये है आपका कॉलम ए एंड इधर है कॉलम बी। आपको इनका क्या करना है, मिलान। तो मैं लिख देती हूँ पहले सारी चीजें। यहाँ गिवन है क्लोरोफिल, नेक्स्ट है नाइट्रोजन, नेक्स्ट है अमरबेल, नेक्स्ट है जंतु, लास्ट है कीटभक्षी। ठीक है, इधर कॉलम ए में आपको ये चीजें दी हुई है, आप कॉलम बी को लिखते हैं, फिर उनका क्या करना है आपको मिलान। जीवाणु, उससे आगे है परपोषित, फिर है घटपर्णी, फिर है पत्ती, और फिर क्या है परजीवी। देखो अब मैं हमेशा आपको क्या बोलती हूँ कि जब भी आपके पास मिलान करने वाले क्वेश्चन आते हैं तो उनको आप कैसे करेंगे बच्चे, जो आपको बिल्कुल सही तरीके से आता है कि इसका इस क्वेश्चन का answer hundred and one percent ये वाला होगा, तो पहले आप उन चीजों को मिलाइए। बाद में क्या होता है इधर भी ऑप्शंस कम रह जाते हैं और आपके क्वेश्चंस भी कम रह जाते हैं, तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। तो ये देखिए क्लोरोफिल है, हम कितनी देर से पढ़ रहे हैं कि क्लोरोफिल किस में पाया जाता है, पत्ती में पाया जाता है। ठीक है, फिर है नाइट्रोजन। ठीक है, नाइट्रोजन जो है बच्चे वो हमारे वायुमंडल में बहुत अधिक मात्रा में पाई जाती है, लेकिन जो पौधे होते हैं वो उसको एक गैस की तरह ही नहीं ले पाते, तो उनके लिए कुछ स्पेशल विशेष प्रकार के जीवाणु हैं जो उस नाइट्रोजन को क्या करते हैं बच्चे, वायुमंडल से लेके और मृदा में अवशोषित मृदा में मिला देते हैं और उससे पौधे क्या करते हैं फिर उसको अवशोषित कर लेते हैं। ठीक है, तो नाइट्रोजन के लिए क्या आ जाएगा, जीवाणु। फिर है अमरबेल, हमने बहुत बार देख लिया कि अमरबेल क्या है, परजीवी है, ये दू, किसी दूसरे पर अपने भोजन के लिए निर्भर करती है। ठीक है, फिर है कीटभक्षी। कीटभक्षी कौन है, घटपर्णी पौधा जो कीटों को अपना भोजन बना लेता है। और फिर रह गए जंतु। जंतु क्या है, परपोषित। ये देखिए इस तरीके से ये बिल्कुल इजी हो जाएगा। ठीक है, अब करते हैं question number ten. Question number ten में सत्य असत्य के बारे में आपको बताना है। ठीक है, सत्य और असत्य। फर्स्ट पार्ट है प्रकाश संश्लेषण में अगर आप रीडिंग वीडियो अच्छे से कर लेते हैं या बुक से भी अच्छे से पढ़ लेते हैं तो आपको question-answer लर्न करने की जरूरत ही नहीं है। सभी जो क्वेश्चन हैं एज it is lesson में से बार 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 वही क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है। क्या प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है? नहीं, कौन होती है? ऑक्सीजन। तो ये हो जाएगा आपका रॉन्ग। सेकंड पार्ट, ऐसे पादप जो अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं उन्हें मृतजीवी कहा जाता है। तो ये क्या हो जाएगा? रॉन्ग, क्योंकि मृतजीवी किनको कहा जाता है? जो किन्हीं किसी दूसरे मृत जैविक घटकों पर निर्भर करते हों, ठीक है। उनको जो खुद से अपना भोजन संश्लेषित कर लेते हैं उनको क्या बोला जाता है? स्वपोषी। तो ये आपका हो जाएगा रॉन्ग। थर्ड पार्ट, प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद, प्रकाश संश्लेषण का उत्पाद प्रोटीन नहीं है, प्रोटीन नहीं है। तो ये हो जाएगा आपका राइट, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण के प्रकरण में पौधों को क्या मिलता है? कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो प्रोटीन नहीं है तो ये सत्य है। फोर्थ, प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा, प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा का रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण होता है। तो ये आपका क्या आ जाएगा? राइट, क्योंकि सौर ऊर्जा, इससे क्या करते हैं, सौर ऊर्जा की सहायता से फिर वो खाना बनाते हैं, ठीक है। तो क्लोरोफिल मृदा से जल और ये सब लेके वायु से कार्बन डाइऑक्साइड, तो ये क्या हो जाएगी? एक केमिकल, तो ये क्या हो जाएगी? रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरण हो जाता है, उनको खाना प्राप्त हो जाता है। अब है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सही विकल्प चुनना है आपको, चार आपको ऑप्शन गिवन है। पादप के किस भाग के द्वारा प्रकाश संश्लेषण हेतु वायु से कार्बन डाइऑक्साइड को सी ओ टू शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं भाई, कार्बन डाइऑक्साइड ली जाती है। ठीक है, ऑप्शन गिवन है बच्चे मूल रोम, जिनको आप हम क्या बोल सकते हैं, जड़ें। सेकंड ऑप्शन गिवन है रंध्र, जिनको क्या बोलते हैं, छेद, और ये कहाँ पर पाए जाते हैं, पत्तियों में, पौधों की पत्तियों में। गैप पार्ट है पर्ण शिराएं। ठीक है, और इसका लास्ट ऑप्शन दिया हुआ है बाह्य दल। बाह्य दल क्या होता है, पुष्प। ठीक है, तो पादप के किस भाग से ली जाती है, अभी हमने पीछे भी पढ़ा था, रंध्र जो होते हैं पत्तियों के अंदर जो छेद पाए जाते हैं उनसे ही वो गैसों का जो है आदान प्रदान करती है। तो आंसर क्या आ जाएगा, रंध्र। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन है आपके चैप्टर फर्स्ट का, question number twelve. I hope कि आपको सब चीजें क्लियर हो रही होंगी। ठीक है, और अगर फिर भी कोई दिक्कत है तो आप पूछ सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन है बच्चे, बिल्कुल सेम एज it is, बस वर्ड्स चेंज है। इलेवेंथ क्वेश्चन से ही मिलता जुलता क्वेश्चन है। वायुमंडल में मुख्यतः वायुमंडल में मुख्यतः जिस भाग के द्वारा जिस भाग के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त करते हैं वह क्या है? तो वो क्या है बच्चे, पत्तियां। फर्स्ट ऑप्शन गिवन है पत्तियां, जड़, तना या फिर पुष्प। सेम लास्ट ऑप्शन है पीछे वाले, उनकी जो वर्डिंग थी वो वैज्ञानिक भाषा थी, ठीक है, साइंस के अकॉर्डिंग लिखा हुआ था। ठीक है, और अब आपको नॉर्मल लैंग्वेज जो होती है उसमें दिया गया है, तो आंसर आपका क्या आ जाएगा, पत्तियां। यहाँ होता है आपका chapter first complete with question answers. फिर भी अब किसी बच्चे को अगर कोई परेशानी है तो वो आप पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम चर्चा करेंगे लेसन टू के बारे में, ठीक है, लेसन टू की रीडिंग लेंगे, then उसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, मेरे मोटिवेशन के लिए एक लाइक करो और अपनी क्वेरी के लिए एक कमेंट करो। Thank you so much.